mp board के class 10th के सभी विद्यार्थी ध्यान दें, अर्धवार्षिक का जो पेपर आने वाला है उसका पूरा हल हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन में आपसे छः नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे, यानी कि एक एक नंबर के छह क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, उद्धव ने गोपियों को किसका संदेश दिया? तो योग का। आत्मकथ्य के कवि है जयशंकर प्रसाद। फागुन माह में कौन सी ऋतु आती है? तो जो फागुन का महीना रहता है उसमें कौन सी ऋतु आती है? वर्षा, वसंत, शरद, सर्दी। तो आपकी आएगी वसंत ऋतु। भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो भारत का स्विट्जरलैंड कटाव को कहा जाता है। एक से अधिक एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्द को यह शब्द कहलाते हैं। तो देखिए, एक से अधिक शब्द कहलाएँगे आपके अनेकार्थी शब्द, और यदि एक एक शब्द यानी कि एक अर्थ बताने वाले शब्द को कहेंगे एकार्थी शब्द। तो हमें हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्द कहलाते हैं, तो अनेकार्थी शब्द। अगले, अगला क्वेश्चन है, मैं क्यों लिखता हूँ, लेखक का नाम है। तो लेखक का नाम है अज्ञेय। मैं क्यों लिखता हूँ, इसके लेखक का नाम है अज्ञेय। तो ये हमारे प्रश्न क्रमांक एक के पूरे छह क्वेश्चन हो गए। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन में आपसे पूछ जाएँगे रिक्त स्थान। रिक्त स्थान पूछ जाएँगे सात नंबर के। तो सबसे पहला रिक्त स्थान है हमारा, प्रयोगवाद के जनक डेड माने जाते हैं, तो जयशंकर प्रसाद जी को। कामायनी एक डेड कौन सा काव्य है? तो यहाँ है महाकाव्य। सभ्यता डेड का परिणाम है संस्कृति, सभ्यता संस्कृति का परिणाम है। एक कुटिया में डेड घूमता दिखाई देता है, तो धर्म धर्म चक्र। ये जब ये खालिस्तान दिख रहे हैं, इसकी जगह पे आपको भरना है। लेखिका मन्नू भंडारी का जन्म डेड कौन से गांव में हुआ है? तो भानपुरा गांव में हुआ। दुख है ना चांद खिला डैश रात आने पर एक पंक्ति, इसको पूरा करना है। तो यहाँ जो खाली स्थान है, यहाँ पर भराएगा आपका शरद कि दुख है ना चाँद मिला शरद रात आने पर। पंचवटी डेडे समास का उदाहरण है। तो जो पंचवटी है, वहाँ दिग्गु समास का उदाहरण है। आगे के तीसरे क्वेश्चन में आपसे पूछी जाएगी जोड़ी। तो ये इस प्रकार से आपकी जोड़ी रहेगी। मैंने जोड़ी के नंबर लिख दिए कि कौन कौन सी जोड़ी किसमें जुड़ेगी। तो हम एक एक करके जोड़ी देखते हैं। तो पहली जोड़ी है आपकी चौबीस मात्रा वाला छंद, वह है आपका दोहा छंद। उल्लू बनाना, उल्लू बनाने का अर्थ निकलेगा आपका मूर्ख बनना। कौशिक विश्वामित्र क्रियाकर्ता के अनुसार कर्मवाच वाच्य और नवाब हिसाब ने दो खीरे खरीदे। संस्कृति संस्कृति का ये बन जाएगा। तो ये रही हमारी जोड़ी। आगे का क्वेश्चन हम देखते हैं। आगे क्वेश्चन में क्या पूछा जाएगा आपसे? तो आगे का क्वेश्चन आपका आएगा प्रश्न क्रमांक चौथे। चौथे में एक वाक्य में उत्तर बताने सात। जापान के हिरोशिमा में कौन सा बम गिराया गया? तो परमाणु बम। उपमा अलंकार में कितने अंग होते हैं? तो चार अंग होते हैं। मानव संस्कृति किस प्रकार की है? अवि अविभाज्य प्रकार की मानव संस्कृति है। गति का अर्थ क्या है? पहाड़। यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो अवयव समास। हाथ मलना का क्या अर्थ है? पछतावा। और रीतिकाल काव्य का मुख्य विषय कौन सा है? तो श्रृंगार वर्णन। तो ये हमारे साथ एक वाक्य में उत्तर हो गए। अब आएँगे आपके सत्य और असत्य। वीर रस का स्थायी भाव क्रोध है, तो यहाँ बात गलत है। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह, तो ये हमारी गलत बात है। लेखक की प्रत्येक संरचना श्रेष्ठ होती है, तो यहाँ बात भी आपकी गलत है। गुंजन तिवारी को भोलानाथ चिड़ावा चिड़ाना शुरू किया था, गलत बात है ये। मैं क्यों लिखता हूँ, इसका लेखक है अज्ञेय, तो यह बात सही है।
पर्वतीय सुंदरता मन को नहीं भाती है, यह बात गलत है। मृग, मृदंग एक तरह का बाह्य यंत्र है, तो यह बात सही है। तो ये आपके पाँच क्वेश्चन में सत्य और असत्य पूछे जाएँगे। तो ये पूरे छः हैं, तो छः का आप स्क्रीनशॉट ले लिए और अच्छे से कंप्लीट करें। अगले क्वेश्चन आपका हो गया स्टार्ट प्रश्न क्रमांक छः से। तो प्रश्न क्रमांक छः से आपसे दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएँगे कि गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है। प्रश्न क्रमांक सात, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में व्यंग का अनूठा सौंदर्य है, उदाहरण के साथ लिखिए। प्रश्न क्रमांक आठ आएगा इसके बाद कि रीतिकाल की प्रमुख दो विशेषताएँ बताइए। तो ये आपके दो नंबर के क्वेश्चन चल रहे हैं, तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रश्न क्रमांक नौ, फिर इसके बाद आपका आएगा प्रश्न क्रमांक दस। तो ये भी आपके दो ही नंबर के क्वेश्चन अभी चल रहे हैं, आप इन्हें अच्छे से कंप्लीट करेगा। जो वार्षिक पेपर आने वाला है उसमें आपसे जरूर पूछे जाएँगे ये क्वेश्चन। तो ये हो गया आपके प्रश्न क्रमांक तेरहवा। तेरहवा के बाद में आपका आएगा चौदह कि लेखिका मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व पर किन्हीं दो व्यक्तियों का इस रूप में प्रभाव पड़ा है, किस रूप में प्रभाव पड़ा है। इसके बाद आपका आएगा पंद्रह क्वेश्चन। पंद्रहवा क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा लेखक या कवि परिचय, स्वयं प्रकाश या मन्नू भंडारी का साहित्यिक परिचय लिखिए, दो रचनाएँ, भाषा शैली भी बतानी है। इसके बाद सोलवा क्वेश्चन, ये दो नंबर का ही चल रहे हैं अभी आपके। ये इसमें बताना है आपके कि निम्नलिखित वाक्यांशों को एक शब्द में ही बताना है कि सब कुछ जानने वाला, सब कुछ जानने वाले को क्या कहेंगे, केवल एक वर्ड में बताना है। अब इसके बाद आएगा आपका सत्रहवां क्वेश्चन, आप इनका स्क्रीनशॉट लेते चलिए। अब देखिए सत्रहवें के बाद आपका प्रश्न क्रमांक अट्ठारह, अट्ठारह से आपके तीन नंबर के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएँगे। तो प्रश्न क्रमांक अट्ठारहवा देखिए कि निम्नलिखित का जो ये गद्यांश दिया आपको, संदर्भ प्रसंग व्याख्या सहित आपको इसमें बतानी है। प्रश्न क्रमांक अट्ठारहवें में ये प्रश्न क्रमांक अट्ठारहवें का अथवा है। फिर प्रश्न क्रमांक आपका उन्नीसवा आएगा। उन्नीसवें में भी आपको भी एक गद्यांश दिया जाएगा, उसकी संदर्भ प्रसंग व्याख्या सहित बतानी है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन्हें अच्छे से कंप्लीट करेगा। ये इसका अथवा प्रश्न क्रमांक उन्नीसवें का अथवा। आगे हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक बीसवा। तो प्रश्न क्रमांक बीसवें में आपसे देखिए एक विषय पर एक सूचना पत्र लिखना है। ये तीनों में से केवल एक विषय जो आप, आपको आता है, आप उसमें से एक लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक इक्कीस इक्कीस में आपको एक अपठित गद्यांश दिया जाएगा, ये इस प्रकार से, और उसको अच्छे से पढ़ना है और इसी में से क्वेश्चन आपको करना है। अब जो आखिरी है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा, सॉरी बाईसवां, बाईसवां में आप है अपने विद्यालय के प्राचार्य को शुल्क मुक्ति के लिए एक आवेदन पत्र लिखना है। इसका अथवा है वार्षिक परीक्षा की तैयारी की जा की जाने जानकारी हेतु पिताजी को एक पत्र लिखना है। इसके बाद आएगा आपका प्रश्न क्रमांक तेईसवां। तेईसवां में आपको एक निबंध लिखना है एक विषय पे, किसी एक पर ही लिखना है केवल। जो आपकी अर्धवार्षिक की परीक्षा आने वाली उसमें हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप अपना टाइम ना गवाते हुए इन प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट करिएगा।